बड़ी का सहारा लेके टैग्स को थोड़ा घुमा फिरा के लिखता रहता था, फिर कोई ना कोई कीवर्ड में मेरी जो वीडियो वो रैंक कर जाती थी। हाय गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? दोस्तों अगर आप एक नए यूट्यूबर हो और आपकी यूट्यूब वीडियोस पे भी व्यूज़ नहीं आ रहे हैं तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने यूट्यूब वीडियोस पे व्यूज़ ला सकते हैं। दोस्तों नए यूट्यूबर के सामने सबसे बड़ा चैलेंज यही होता है कि कैसे वो अपने यूट्यूब वीडियोस पे व्यूज़ लाए, क्योंकि उनके पास ना ही सब्सक्राइबर बेस होता है, तो सब्सक्राइबर बेस नहीं है तो व्यूज़ कहाँ से आएंगे। तो उनको अपने यूट्यूब वीडियोज़ पर ऑर्गेनिकली ही व्यूज़ लाना पड़ते हैं, मतलब सर्च रिजल्ट से ही उनको अपनी वीडियोस पे व्यूज लाना पड़ते हैं। तो सर्च रिजल्ट के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपनी जो वीडियो है वो सर्च रिजल्ट में टॉप रैंकिंग पे लाना पड़ेगी। आप अपनी वीडियो टॉप रैंकिंग में कैसे लाएं, तो टॉप रैंकिंग में लाने के लिए दोस्तों आपको जो है वो सर्चेबल टैग्स का यूज करना पड़ता है। दोस्तों सजेशन में वीडियो के लिए लाने के लिए अलग टैग्स यूज होते हैं, सर्च में वीडियो को लाने के लिए अलग टैग्स यूज होते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी यूट्यूब वीडियो को सर्च रिजल्ट में ला सकते हो और कैसे उन पर ढेर सारे व्यूज ला सकते हो। तो आज की वीडियो में विद प्रूफ में आपको सब कुछ बताऊंगा और अपना सारा पर्सनल एक्सपीरियंस, अपना जो मैंने ट्रिक्स अपने यूट्यूब वीडियोस पे अप्लाई की हैं वो सारी की सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आप कुछ भी मिस ना करें। और कौन सी वीडियो मेरी कैसे वायरल हुई थी, कौन सी उस पर ट्रिक्स अप्लाई की थी, सारी इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों नए यूट्यूबर के सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि कैसे अपनी वीडियो को वो सर्च रिजल्ट में लाए, क्योंकि सर्च रिजल्ट में जो पुराने यूट्यूबर्स होंगे उनकी वीडियोस आएंगी, क्योंकि उन पर ढेर सारे व्यूज़ आते हैं और वो तभी वो टॉप रैंकिंग में आएंगी। जिस वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ आते हैं वो सर्च रिजल्ट में भी टॉप पे आती है। तो आपको कैसे अपनी वीडियो जो है वो सर्च रिजल्ट में टॉप पे लानी है, दोस्तों इसके लिए आपको सर्चेबल टैग्स का यूज़ करना पड़ेगा। आप सर्चेबल टैग्स आप कहां से ले सकते हो वो आपको मैं सारा इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों कि कैसे आप अपने यूट्यूब वीडियोज़ के लिए सर्चेबल टैग्स ले सकते हैं और कैसे आप अपने वीडियोज़ को रैंक करवा सकते हैं। दो से तीन तरीके मैं आज आपको ऐसे बताऊंगा जिसे अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पर अप्लाई करते हो तो दोस्तों उसका हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलता है, बट आपको एक बात बता दूं, अगर आपने वो ट्रिक अप्लाई की, आज अप्लाई की अपनी वीडियो पे और दो दिन आप दो दिन बाद आप मेरे को बोलो कि भाई मेरी जो वीडियो वो रैंक नहीं कर रही है, तो ऐसा नहीं है। हर ट्रिक को अप्लाई करने के बाद दोस्तों उसको टाइम लगता है थोड़ा। अगर आप उसे आज अप्लाई कर रहे हो तो कम से कम डेढ़ या दो महीने बाद आपको उसका रिजल्ट मिलेगा। तो अगर आपकी वीडियो को आप अप्लाई करते हो, अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलता है, पहले आपने एक से डेढ़ महीना वेट करना है। अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलता है तो आप मेरे चैनल पे आके मेरी वीडियो को डिसलाइक करके कमेंट में ढेर सारी गालियां लिख के और मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब करके जा सकते हो, बट आपको एक से डेढ़ महीना वेट करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि कहाँ से आप सर्चेबल टैग्स लाएं।
दोस्तों सबसे पहले जिस भी वीडियो पे, जिस भी टॉपिक पे आपने वीडियो बनानी है उस टॉपिक को आपने सबसे पहले अपने यूट्यूब की सर्च बार में जाके सर्च करना है। जैसे ही अगर आपने कोई वीडियो बनानी है कि how to create a YouTube channel, ठीक है, तो आपने सबसे पहले यूट्यूब की सर्च बार में जाना है और इसे सर्च करना है कि how to create, पहले इंग्लिश में सर्च करेंगे how to create a YouTube channel, ठीक है। जैसे आप लिखेंगे how to create a YouTube, ठीक है, आपको बहुत सारे रिजल्ट नीचे देखने को मिल जाएंगे। अब ये जो रिजल्ट है ये हमारे टैग्स हैं, अब ये हमारे टैग्स में यूज होंगे, ठीक है। तो आपने इनको या तो कॉपी में लिख लेना है या फिर इसका स्क्रीनशॉट आपने ले लेना है, ठीक है। अब ये हो गया इंग्लिश में। अब आप सर्च करेंगे हिंदी में कि अपना यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं। अब जो भी रिजल्ट आपको मिले हैं उसको आपने स्क्रीनशॉट ले लेना है, आप कॉपी में लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपने उसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना है और अब जो भी आपके माइंड में जो भी आपका कीवर्ड आ रहा है वो आपने उस तरीके से सर्च करना है, या फिर आप किसी और को पूछ सकते हो कि अगर भाई तू इस चीज़ को सर्च करना चाहे यूट्यूब में तो उसे कैसे सर्च करेगा, तो उस कीवर्ड को आपने डाल के देखना और जो भी रिजल्ट आपके आएंगे उसको आपने स्क्रीनशॉट ले लेना है, क्योंकि ये बहुत सारे जो हैं कीवर्ड जो है वो आपके टैग्स बनेंगे, ठीक है। अब इन कीवर्ड्स को आप टाइटल में भी यूज़ कर सकते हो, बट आपका टाइटल जो है वो लिमिटेड होता है, मतलब आप सौ से ज़्यादा वर्ड नहीं लिख सकते। तो अगर आप एक वर्ड कीवर्ड टाइटल में लिखते हो तो ज़रूरी थोड़ा है वही लोग सर्च करेंगे, तो इसीलिए आपको टैग्स यूज़ करना पड़ते हैं ताकि अगर डिफरेंट डिफरेंट कीवर्ड यूज़ करके कोई व्यूअर आप वीडियो को सर्च करता है, टॉपिक को सर्च करता है, तो आपकी जो वीडियो वो रैंकिंग में आए। तो ये जो कीवर्ड आपने टैग में यूज़ करने हैं। अब आप बोलोगे टैग भी पाँच सौ से ज़्यादा वर्ड से ज़्यादा टैग आप नहीं लगा सकते हो। जितने भी टैग्स आप टैग टैग में लगा सकते हो वो टैग्स आपने इसमें लगाने हैं, और उसके बाद जो बच गए और जो आपने लिखे हैं उनको आपने डिस्क्रिप्शन में लिख देना है और क्वेरीज करके, और जो भी टैग्स आपने लिखे हैं स्क्रीनशॉट लिया है उनको आपने डिस्क्रिप्शन में भी लिख देना है। अगर आप इसे अपने मतलब वीडियोस पे अप्लाई करते हो, ऐसे टैग्स अपनी वीडियोस पे लिखते हो, तो आपका इसका हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है वो रिजल्ट मिलता है, रिजल्ट आपकी वीडियो जो वो रैंकिंग में आती है, ठीक है। ये पहली टिप्स है सर्चेबल टैग्स के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरी टिप्स की। दूसरी टिप्स में क्या करना है, आपने कोई वीडियो बनाई, जैसे कि इसी वीडियो का एग्जांपल ले लीजिए कि how to create a YouTube channel, आपने वीडियोस बना दी, आपने टैग्स जो पहले सर्चेबल टैग्स थे वो यूज़ किए, ठीक है, बट उसमें भी आपका कुछ नहीं हो रहा, मतलब उससे भी आपके व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, थोड़े थोड़े व्यूज़ आ रहे हैं, कम एक दो तीन चार, मतलब दिन के बीस तीस व्यूज़ आ रहे हैं। तो आप क्या करेंगे, आप जैसे आपने आज वीडियो अपलोड की तो उसके बाद दो या तीन दिन बाद अगर आप अपना एक क्रिएटर स्टूडियो खोलते हो और जो वीडियो आपने अपलोड किया उस पर क्लिक करते हो, तो साथ में स्क्रीन में देखते रहिएगा, तो उस पर क्लिक करते हो तो और उसके डिस्कवरी ऑप्शन में जाते हो तो नीचे जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको दोस्तों जो सर्चेबल कीवर्ड्स, जिन कीवर्ड्स को सर्च करके आपकी यूट्यूब वीडियोस पे व्यूज आए हैं, वहां पे आपको बहुत सारे कीवर्ड्स देखने को मिलेंगे, जो कीवर्ड्स यूज किए हैं, मतलब जिससे आपकी वीडियोस पे व्यूज आए हैं। तो क्या करना है, आपने ये सारे कीवर्ड्स कॉपी करके या फिर इसका स्क्रीनशॉट करके इसको अपने टैग्स में लिखना है, ठीक है। इसको अपने टैग्स में भी लिखना है, डिस्क्रिप्शन में भी लिखना है। अगर इस तरीके से भी आप व्यूज आते हैं, क्योंकि ये वही कीवर्ड्स हैं जिस कीवर्ड्स से आपके यूट्यूब वीडियोस पे व्यूज आए हैं, तो अगर आप इन कीवर्ड्स को अपने टैग्स में लिखते हो, डिस्क्रिप्शन में लिखते हो या फिर थोड़े से टाइटल में भी लिख देते हो, ठीक है, तो आपके जो वीडियो के चांसेस हैं और ज़्यादा रैंकिंग में आने के बढ़ जाते हैं, क्योंकि पहले से ही आपके इसकी इन कीवर्ड से व्यूज़ आ रहे थे, अब आपने इनको अपने टैग्स में भी लिख लिया, डिस्क्रिप्शन में भी लिख लिया, तो थोड़ी सी आपकी जो वीडियो की रैंकिंग है वो बढ़ जाती है, ठीक है। ये थी दोस्तों दूसरी टिप्स की कैसे अपनी वीडियो को सर्च रिजल्ट में ला सकते हैं और कैसे उसकी रैंकिंग बढ़ा सकते हैं और कैसे सर्च रिजल्ट में ला के व्यूज़ ला सकते हैं। अब बात करते हैं कि कैसे अपनी वीडियो की रैंकिंग को बढ़ाएं, ठीक है। ये तो सर्च रिजल्ट में तो आपकी वीडियो आ गई, अब रैंकिंग में कैसे बढ़ाएं। जैसे अगर आपकी वीडियो पांचवें छठे नंबर पे आ रही है तो उसको पहले नंबर पे कैसे लाएं, तो ये मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था और अभी भी बता रहा हूं, और ये चीज़ मैंने खुद भी दोस्तों अप्लाई की थी अपने चैनल पे, अपनी वीडियोस पे। तो आपने क्या करना है कि जो भी आपने वीडियोस बनाई है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि how to create a YouTube channel, तो आपने क्या करना है, आपके फ्रेंड्स, फैमिली मेंबर्स, जितने भी लोग आपने आसपास हैं और उनका फ़ोन आपके पास है, तो आपने क्या करना है, उनके फ़ोन से अपना जो वीडियो का टाइटल था वो सर्च करना है। जैसे आपने सर्च कर लिया how to create a YouTube channel, ठीक है, तो उसको सर्च करने के बाद जिस भी रैंकिंग में आपकी, अगर मान लीजिए आपकी वीडियो आ रही है आठवें या दस नंबर दसवें नंबर पे आपकी वीडियो आ रही है, पहले आपने जो पहले दूसरे तीसरे नंबर पे वीडियोस आ रही होंगी उस पर क्लिक करके उनको सात या आठ सेकंड वॉच करना है सारी वीडियोस को, ठीक है। उसके बाद अपनी वीडियो पर जाके उसे फुल वॉच करना है, मतलब पूरी देखनी है वो वीडियो, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे यूट्यूब को ये लगता है कि क्रिएटर ऊपर की वीडियोस को नहीं देख के इस वीडियो को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा है, मतलब इस वीडियो में कुछ ना कुछ है। तो YouTube क्या करता है, उस वीडियो को रैंकिंग, उसकी वीडियो की रैंकिंग थोड़ी धीरे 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 बढ़ाता रहता है। मतलब अगर ऐसा आप पंद्रह से बीस फ़ोन से करते हो, जितने भी अगर आप हर किसी के फ़ोन से ऐसे सर्च करके देखते हो, तो आपकी जो वीडियो की रैंकिंग है वो धीरे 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 बढ़ती जाती है। अगर आप ऐसा करते हो तो फिर आपकी जो वीडियो हर कीवर्ड पे रैंक करती है दोस्तों, हर कीवर्ड पे आपकी वीडियो रैंक करती है। मैंने भी ऐसा किया था और मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, ठीक है। तो आपने ऐसा करना है, आपने हर अपने फ्रेंड के फ़ोन में जाके सर्च करके अपनी वीडियो को फुल वॉच करना है। तो अगर आप ऐसा करते हो कंटिन्यू आठ दस दिन ऐसा करते हो तो आपकी जो वीडियो की रैंकिंग है वो बढ़ जाती है, और आपकी जो वीडियो की रैंकिंग अगर टॉप पे आ गई तो मतलब आपको व्यूज़ ढेर सारे मिलेंगे। दोस्तों मैंने जिस अपनी वीडियो पे अप्लाई किया था तो मतलब मैं ये था कि अपने टैग्स जो है वो हर बार मतलब चेंज करता रहता था। मैं जैसे आज मैंने वीडियो अपलोड की थी तो मेरी जो वीडियो तीन मंथ बाद जाके वायरल हुई थी, ठीक है। मैं उसका थंबनेल भी चेंज करता रहता था और टैग्स भी चेंज करता रहता था। टैग्स भी मतलब मैं बड़ी का सहारा लेके टैग्स को थोड़ा घुमा फिरा के लिखता रहता था, फिर कोई ना कोई कीवर्ड में मेरी जो वीडियो वो रैंक कर जाती थी। तो इसी कारण मेरी एक जो वीडियो है वो एक कीवर्ड पे रैंक हुई तो वो धीरे धीरे मतलब वायरल हो गई। चार महीने बाद उस पर ढेर सारे व्यूज़ आने लग पड़े थे।
और यही ट्रिक मैं यूज़ करता था, अपने फ्रेंड्स के फ़ोन में अपनी वीडियो को सर्च करके फुल वॉच करता था। ठीक है, अगर आप इसे यूज़ करते हो तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपकी जो वीडियो वो रैंक करती है और आपकी जो वीडियो है वो वायरल होगी। दोस्तों आप इसे अगर आप अपने चैनल पे अपनी वीडियो पे अप्लाई करते हो तो मैं गारंटी से कह रहा हूँ आपकी जो वीडियो पे व्यूज़ आएंगे और आपकी वीडियो वायरल होगी। बट आपने एक से डेढ़ महीना वेट करना है। अगर नहीं होती है तो आप मेरे चैनल पे आके कमेंट्स पे गालियाँ बक के और वीडियो को डिसलाइक करके चैनल को हम सब्सक्राइब कर सकते हो। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही कि कैसे आपको अपनी वीडियो रैंक करनी थी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों आपकी कोई राय है या कोई सुझाव है तो आप नीचे कमेंट ऑप्शन पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।